Hello everyone, welcome to my channel Learn with Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे जिसमें लोगों को सांस लेने में दिक्कत होती है और सांस लेने में तकलीफ हो जाती है या फिर बलगम बहुत अधिक मात्रा में बनने लगता है। तो गले में, नाक में, छाती में, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये जो है वो एक्सरे में पूरी तरीके से बलगम दिखा रहा है। तो बलगम जो है वो छाती में भर जाता है या फिर लंबे समय तक उनको खांसी रहती है। तो ये प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाली टैबलेट के बारे में आज हम सीखते हैं। तो आज हम डिटेल में स्टडी करेंगे एबी फाइलिन एसआर के बारे में। एसआर का मतलब होता है सस्टेन रिलीज, एबी फाइलिन का मतलब है एसिब्रोफाइलिन। तो अब सीखते हैं डिटेल में कि जब भी किसी को खांसी होती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, तो उस बीमारी को अस्थमा कहते हैं। तो आप नॉर्मल लंग यहाँ पे देख रहे हैं, तो यहाँ पे ये जो डायमीटर है और ये डायमीटर है, दोनों में आपको फर्क दिख रहा होगा। तो अस्थमा में ये जो ब्लड का फ्लो आ रहा है उस डायमीटर, ये डायमीटर में कितना फर्क है और ये जो डायमीटर वो छोटा हो गया है। तो चलिए आप सीखते हैं डिटेल में इस टेबलेट के बारे में कि आज हम क्या-क्या सीखेंगे। सबसे पहले basic of medicine, use of medicine, label study, working and mechanism, dose of medicine, price of medicine, side effects, warnings, pregnancy category and drug drug interactions. तो ये जो सारे चैप्टर्स है वो आज हम वन बाय वन स्टडी करेंगे, तो आप लास्ट तक बने रहिए, जिससे आपको भी अगर ये जो सारी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम से बाहर निकलना है तो आपको इस टेबलेट के बारे में ज़रूर जानना चाहिए जिसका नाम है एबीफाइलिन एसआर। तो आप समझते हैं कि एबीफाइलिन एसआर एक ऐसे क्लास से बिलोंग करती है जिसका नाम है ब्रोंको डायलेटर्स। उसका जो ब्रांड नेम है वो एबीफाइलिन एसआर 200। 200 इसलिए because इसकी जो स्ट्रेंथ है वो 200 एम जी की रहेगी, तो एसिब्रोफाइलिन 200 एम जी में अवेलेबल रहता है। अब कंपनी के बारे में जाने तो इसे मैन्युफैक्चर सन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री करती है। ये एक मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है इंडिया की और इसका जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पे है, मुंबई में। अब यूजेस के बारे में देखें कि सबसे पहला जो यूजेस है वो ये है कि रेस्पिरेटरी जो प्रॉब्लम्स होती है उस रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए ये मेडिसिन पेशेंट को दी जाती है, जिससे कि अस्थमा, सीओपीडी, सीओपीडी का मतलब होता है क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। तो आप यहाँ पे देखें तो ये जो डायलेटर है ब्रोंकिया के, तो ये डायलेटर का ये हेल्दी है, तो यहाँ पे आप देखिए ये डायमीटर इतना है और ये जो डायमीटर है इसमें इतना फ़र्क रहता है। तो सीओपीडी में आप जब भी ब्रीथिंग ले रहे हैं तो आपके जो अल्वियोलर्स है और हमारी जो वेसल्स है वो उसका डायमीटर कम हो जाता है, जिसके कारण ब्रीथिंग प्रॉपर नहीं हो पाती है। और ब्रोंकाइटिस, तो ये जो सारी हेल्थ प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम में एबीफाइलिन एसआर टेबलेट दी जाती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो इंसान है उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही है, सांस की तकलीफ हो गई है या फिर बलगम जमा हो जाता और लंबे समय से खांसी रहना। अब लेबल स्टडी के बारे में देखें, एबीफाइलिन एसआर जो है वो दिखती कैसी है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इसका बॉक्स पैकेजिंग है, यहाँ पे उसका ब्रांड नेम है, उसका कंपोजिशन और जो जेनरिक नेम है यहाँ पे दिया हुआ है, विथ प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है ये। तो आप यहाँ पे देखिए कि ये जो मेडिसिन है वो अनकोटेड मेडिसिन है और सस्टेन रिलीज टैबलेट है। इसका 200 सौ एम जी वेट रहता है एंड वार्निंग के अकॉर्डिंग जो रिटेलर्स है वो विदाउट प्रिस्क्रिप्शन नहीं दी जाती है। अब हम सीखें कि ये मेडिसिन ब्लिस्टर पैक में अवेलेबल रहती है एंड ईच पैक में टेन टैबलेट्स आती है। वर्किंग के बारे में सीखें तो ये मेडिसिन ब्रोंकोडायलेटर की क्लास की है, जो कि हमने पहले ही सीख लिया, जिसका मतलब होता है कि वो हमारे बॉडी की ब्रोंकियल ट्यूब को डायलेट मीन्स रिलैक्स कर देता है। ऐसा होने पर एयर लंग्स के अंदर इजीली पहुंच जाती है। तो आप यहाँ पे देखिए ये जो है वो नॉर्मल लंग्स की लाइनिंग है, ये ब्रोंकियल ट्यूब है। अगर अस्थमा का किसी को अटैक आता है तो ये जो लाइनिंग है वो इस तरीके से डैमेज हो जाती है और इनर जो लाइनिंग है वो श्रिंक हो जाती है। तो अगर हम ये मेडिसिन है एबीफाइलिन, अगर आप ये ले रहे हो तो उसके बाद ये जो नॉर्मल कंडीशन है इस कंडीशन के जैसे ही यहाँ पे कंडीशन बन जाएगी। तो आपके जो मसल है वो श्रिंक हो गए हैं तो आपके जो मसल है वो फिर से रिलैक्स हो जाएंगे। Then सो जब कोई पर्सन को ऐसा प्रॉब्लम है कि उनको ब्रोंकियल ट्यूब नेरो होने के कारण अस्थमा का अटैक आता है या फिर ब्रीथिंग इश्यू होता है, तो ये मेडिसिन लेने से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। तो इसको लेने के बाद पर्सन इजीली ब्रीथिंग करने लगता है। अब डोजेस के बारे में सीखें कि इसका डोज कितना है, पेशेंट को कितनी लेनी चाहिए। इसका जो एडल्ट डोज है वो हंड्रेड एम जी दिन में दो बार, ट्वाइस यानी कि दो बार। तो इसका मतलब है कि ये जो है वो हंड्रेड एम जी दिन में दो बार ले सकते हैं। दो सौ M G once a day, अगर कोई दो सौ एम जी ले रहा है तो सिंगल टेबलेट लेनी है उसे।
अब तो एबीफाइलिन की लेटेस्ट प्राइस है rupees two hundred fifty two of total ten tablet. दस टेबलेट की प्राइस रहेगी टू हंड्रेड फिफ्टी टू, जो कि दिसंबर ट्वेंटी थ्री की लेटेस्ट प्राइस रहेगी। और अगर सिंगल टेबलेट आप ले रहे हो तो उसकी प्राइस आपको रहेगी twenty five point two rupees. अब साइड इफेक्ट के बारे में देखिए, अगर कोई पेशेंट ये मेडिसिन ले रहा है तो उस पेशेंट में कौन कौन से साइड इफेक्ट देखेगी। सबसे पहले डायरिया हो जाएगा, नोजिया, वॉमिटिंग, डिजीनेस, चक्कर आना, हार्ट बर्न रहना, स्टमक में डिस्कम्फर्ट होना, स्किन पे रैशेस बनना, ड्राउसीनेस, भारी भारी सा लगना, उसके बाद एलर्जिक रिएक्शन अगर किसी को है तो क्या ध्यान में रखना है। तो अगर कोई एबीफाइलिन ले रहा है तो वो क्या ध्यान में रख के एबीफाइलिन जो टैबलेट है वो ले सकता है। तो ऐसी कौन कौन सी डिजीजेस है जिसमें एबीफाइलिन लेने से पहले पेशेंट को खास ख्याल रखना है कि उसे एबीफाइलिन ले सकते हैं या फिर नहीं ले सकते हैं। तो सबसे पहले है ब्लड प्रेशर। अगर किसी को बीपी की बीमारी है, ब्लड प्रेशर हाई और लो रहता है तो उसे ये मेडिसिन अवॉइड करनी है। उसके बाद irregular heart beat, unstable blood pressure, blood pressure proper नहीं रहता है, फ्लक्चुएशन रहता है। अगर किसी को हार्ट की बीमारी है, किडनी की बीमारी, लीवर की बीमारी और गैस्ट्रिक में या फिर ड्यूडेनल अल्सर है तो उस पेशेंट को ये मेडिसिन अवॉइड करनी है। अब प्रेगनेंसी कैटेगरी के बारे में देखें कि एबीफाइलिन की यूएसएफडीए के अप्रूव्ड प्रिस्क्राइब इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग इसकी प्रेगनेंसी कैटेगरी सी रहती है, तो प्रेगनेंसी के लिए रिकमेंडेड नहीं की जाती है, तो प्रेगनेंसी में ये मेडिसिन अनसेफ रहती है। अब ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस के बारे में देखें कि एबीफाइलिन एसआर जो टैबलेट है वो कौन-कौन सी ड्रग के साथ इंटरेक्शन करती है। तो आप यहाँ पे लिस्ट ऑफ ड्रग देख रहे हैं, तो ये जो सारी ड्रग्स है उस ड्रग के साथ एबीफाइलिन जो है वो इंटरेक्शन करती है। तो अगर आप एसिब्रोफाइलिन ले रहे हैं तो एसिब्रोफाइलिन के साथ ये जो ड्रग है वो आपको नहीं लेनी है, अवॉइड करनी है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसी ही मेडिसिन के बारे में सीखना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट ड्रॉप करके भी मुझे बता सकते हैं कि आपको कौन से मेडिसिन या फिर कौन से डिजीज़ के बारे में सीखना है। Thank you for watching my video.